हाय फ्रेंड्स, दोस्तों पहले आप इन अंडों को देखिए जो खास करके थोड़ा पुराने टाइप का जो उंगलियों से दिखाया जा रहा है। इसमें आपका लगभग तीस अंडे हैं और तीसों के तीस अंडे एक महीने के पहले ही incubator पर दिया हुआ था, यानी इनका आपका जो hatching का जो एक्सपेक्टेड टाइम था वो कब का निकल चुका है। लेकिन तीस अंडों में सिर्फ एक ही चूजा, तो गलती कहाँ हुआ? जब हमने टेम्परेचर चेक किया तो सही है, ये देखिए सैंतीस से अड़तीस के बीच है, सही है। और जब हमने पानी वानी चेक किया सब ठीक है, अंडे भी ये मतलब अच्छा ही है। लेकिन जब हमने humidity पर ज़्यादा गौर से देखा तब हमको पता चला, ये देखिए humidity कितना कम है, सिर्फ इक्कीस परसेंट। हाँ जी दोस्तों, ये तो बहुत ही ज़्यादा कम है। तो इक्कीस परसेंट humidity पर कभी भी अंडा हैच नहीं होगा। खैर जो हो चुका है उसको तो हम बदल नहीं सकते, लेकिन जो सफ़ेद कलर का अंडे है जो हाल ही में दिया हुआ है, इन अंडों को हमें जैसी भी हो बचाना होगा। तो इसके लिए देखिए हम क्या कर रहे हैं, मतलब हमको पूरा का पूरा incubator का जो सेटअप है वो चेंज करना होगा ताकि humidity आसानी से बढ़ सके, कम से कम साठ सत्तर के आसपास ही रहे। तो इनके लिए हमने पहले सारे के सारे अंडे incubator से निकाल दी, उसके बाद incubator को साफ भी कर लिया। यहाँ पर मैं आप सभी को एक बात बताना चाहता हूँ कि हमें humidity बढ़ाना है, लेकिन वो भी Free में, यानी बिना पैसा खर्च किए हमें humidity बढ़ाना है। तो humidity बढ़ाने के लिए हमने जो incubator का सेटअप है वो ही चेंज कर दी, यानी हमें वहाँ पर दो फ्लोर बनाना होगा, नीचे पूरा पानी रहेगा और पानी के ठीक ऊपर अंडे रहेंगे, ये ताकि हमारा जो humidity है वो आपके साठ से सत्तर परसेंट बने रहे, तभी हमारे अंडे हैच होगा, नहीं तो इस टाइप का यानी तीस अंडे में से सिर्फ एक ही चूजा है। तो अभी ज़रा incubator का सेटअप देखिए जो हमने चेंज की। हमने क्या किया कि incubator के भीतर के दोनों मोड़ पर दो लकड़ी का टुकड़े फंसा दी। जी हाँ दोस्तों, वीडियो पर गौर से देखिए, दो लकड़ी का टुकड़े दोनों मोड़ पर फंसा दी और उसके ठीक ऊपर यानी पानी के ऊपर एक नेट का टुकड़ा रख दिया और इन्हीं ये जो नेट का टुकड़ा है इस पर ही हम अंडे जो है वो रखने वाले हैं। तो बिल्कुल इसी तरह अब नीचे पूरा पानी हो गया और ऊपर अंडा रहेंगे। तो ये देखिए हमने जितना भी पानी का वहाँ पर बर्तन वर्तन जो भी था तो उस पर पूरा का पूरा पानी डाल दी। तो अगर हो सके आप थोड़ा आप बॉईल किया हुआ पानी दे, उससे humidity थोड़ा ज़्यादा बनता है, यानी गर्म पानी पर humidity काफ़ी अच्छी बनती है ठंडे पानी के मुकाबले।
तो इसी तरह आप भी थोड़ा उबला हुआ पानी से पूरा का पूरा जितना भी बर्तन है तो वो पूरा फिलअप कर दे। अगर हो सके तो वहाँ पर दो ट्रे रखते उससे ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन ये incubator जहाँ पर है वहाँ पर ट्रे की सुविधा ही नहीं थी, जिस वजह से हमें छोटा छोटा कटोरी या ऐसा ही कुछ पानी के लिए रखना पड़ा। तो बाद में हमने किया कि कि जो अंडे हैं वो रखना शुरू कर दी पानी के ठीक ऊपर। तो यह आपको बताना चाहता हूँ कि ये incubator जिन भाई का है, तो उन्होंने जो अंडे तीस दिन का हो चुका है वो अंडे भी रख दिया, क्योंकि एक तो इनके पास अंडे नहीं था, दूसरा ये और दो तीन दिन देखना चाहते हैं क्योंकि उनको फेंकने पर अच्छा नहीं लगता। तो जो भी है तो ये उनका मामला है। तो ये देखिए आपका जो बाएं ओर है वो नया वाला अंडा है और दाएं ओर वही पुराने वाला अंडा उन्होंने दो चार दिन के लिए रख दिया। तो अभी थोड़े टाइम बाद देखिए, पहले हमारा जो humidity था वो इक्कीस परसेंट था, लेकिन अभी देखिए साठ परसेंट हो चुका है। ज़रा सोचिए कितना अंतर, इक्कीस से सीधा साठ परसेंट, वो भी एक भी पैसा खर्च किए बिना। तो दोस्तों आपको बस यही बताना चाहता हूँ, ये जो humidity का दिक्कत है ये ज़्यादातर आपका सर्दियों में ही होता है, क्योंकि सर्दियों का मौसम जो है वो बहुत सूखा होता है, जिस वजह से humidity बहुत नीचे गिर जाता है। लेकिन गर्मी में उतना दिक्कत नहीं होता। तो सर्दियों में अगर आप अपने incubator पर अंडे हैच करना चाहते हैं तो यकीनन पहले आप अच्छे खासे पानी का इंतज़ाम कर लीजिए, यानी जिस तरह से आप humidity बढ़ा सके सारा इंतज़ाम कर लीजिए। इसके अलावा भी दो चार और भी टिप्स है humidity बढ़ाने का, जो मैं पहले ही एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप मेरे चैनल पे भी जाके देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।